दोस्तों अगर आप truecaller यूज करते हो तो आपको पता होगा कि truecaller के अंदर अभी दो बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम चल रहा है। अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों अभी truecaller के अंदर जो बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम चल रहा है, पहला तो ये है कि अगर कोई भी अननोन पर्सन हमारे पास कॉल कर रहा है तो उसका नाम के जगह पर उसका डायरेक्टली नंबर ही बता रहा है, यानी कि उसका नाम नहीं दिखा रहा है और हमें पता नहीं चल पा रहा है कि सामने वाला बंदा किसने कॉल किया है। ये एक प्रॉब्लम हो गया। दूसरी प्रॉब्लम ये हो रहा है कि अगर हम truecaller के अंदर किसी भी अननोन नंबर को जाकर सर्च कर रहे हैं तो वहां पर उसका उल्टा सीधा नाम बता रहा है, कोई भी उसका रियल name nahi bata raha hai. तो ये दोनों प्रॉब्लम बहुत ज्यादा चल रहा है truecaller के अंदर। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके truecaller के अंदर ये चीज हो रहा है तो आप इसे परमानेंटली फिक्स कैसे कर सकते हो। ओके, तो बने रहना वीडियो के साथ और अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मेरा नाम है सत्यम और आप देख रहे हैं technicalexpertbaba YouTube channel. तो यहां पर दोस्तों हम अपने फोन में truecaller को ओपन कर लेते हैं। दोस्तों truecaller का काम कब आता है? जब अगर कोई नंबर को चेक करना हो कि आखिर ये नंबर किसका है, उस वक्त ये truecaller का हमें काम आ जाता है। ओके, कोई भी अननोन पर्सन कॉल करता है तो उसका नाम पता चल जाता है और वही चीज ये एप्लीकेशन ना करे तो ये किस काम की। ओके, तो यहां पर देखिए मैं आपको दिखा देता हूं। जैसे कि अगर हम किसी नंबर को जानना चाहते हैं तो यहां पर उस नंबर को हम पेस्ट कर देते हैं। नंबर पेस्ट करने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं कि इस नंबर का जो नाम है वो गलत बता रहा है। जी हाँ, यहां पर आप देख लीजिए वन ग्रह दुंदवा बता रहा है, ये नाम गलत बता रहा है। अब यहां पर यही प्रॉब्लम हो रहा है truecaller के अंदर, उल्टा सीधा नाम बताने लग रहा है। तो अब यहां पर हम कैसे जानेंगे कि ये जो नंबर है वो रियल में किसका नंबर है, इसका रियल ऑनर का नाम जो है वो क्या है। ओके, तो उसके लिए दोस्तों हम यहां पर क्या करेंगे, सिंपली हम अपने फोन में फोन पे को ओपन कर लेंगे। फोन पे यहां पर ओपन कर लेंगे। अगर आपके पास गूगल पे है तो गूगल पे भी यहां पर आप यूज में ले सकते हो, या फिर भीम यूपीआई है तो वो भी आप यहां पर यूज में ले सकते हो। अब उसके बाद यहां पर आपको क्या करना है, टू मोबाइल नंबर पर आपको क्लिक करना है। टू मोबाइल नंबर पर जैसे ही आप क्लिक करोगे उस नंबर को यहां पर आप सिंपली पेस्ट कर दीजिए। ओके, यहां पर हम उस नंबर को पेस्ट कर देंगे। ये देखिए, अब यहां पर देखिए, यहां पर इसका रियल name बताने लगा, उर्मिला देवी। यहां पर आप देख पा रहे हो रियल name यहां पर बताने लगा। अब यहां पर आपको भी पता है कि यहां पर जो बैंक अकाउंट से लिंक होता है, जो नाम, जो बैंक अकाउंट में नाम रहता है वही नाम यहां पर बताता है। तो यहां पर आपको गलत नहीं बताएगा। तो यहां पर आप यूज में ले सकते हो फोन पे, गूगल पे या फिर कोई भी अदर यूपीआई एप्लीकेशन। ओके, तो यही चीज आप कर लेना अगर आप किसी भी नंबर का जानकारी लेना चाहते हो कि आखिर यार इस पर्सन का ये जो बंदा है वो इसका रियल नाम क्या है, असली नाम क्या है, तो यहाँ पर आप ले सकते हो इसे यूज में। अभी के डेट में सभी के पास फोन पे है, सभी के पास बैंक अकाउंट है, तो सभी लोग अपने नंबर को बैंक अकाउंट में लिंक कर कर रखता है। तो यहाँ पर आपका जो वो 90% जो है मतलब उम्मीद है कि आपका पता चल जाएगा कि किसका ये नंबर है। ओके, तो 90% उम्मीद है कि ये आपको पता चला देगा। 10% ऐसा है कि मतलब कोई कोई फ़ोन पे यूज़ नहीं करता है तो उसका पता नहीं चल पाएगा, लेकिन 90% लोग यूज करते हैं तो आपको यहाँ पर पता चल जाएगा। उम्मीद करता हूं आपको सारी बातें अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी और आपको पता चल गया होगा कि अगर किसी भी अननोन पर्सन का नंबर अगर जानना हो कि ये किसका है तो आप आसानी से उसका रियल नेम आप पता कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूं video पसंद आया हो तो प्लीज लाइक एक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिएगा। आपका ओपिनियन क्या है इससे रिलेटेड आप कुछ भी बोलना चाहते हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद एंड टेक केयर।